नमस्कार और स्वागत है आपका मेरे YouTube channel recipes ADDA में। और आज हम लोग बनाने जा रहे हैं जन्माष्टमी के लिए फलाहारी पंजीरी, और वो भी singhade ke aate की। सिंघाड़े का आटा है तो ऑब्वियसली हम लोग व्रत में भी इसे खा सकते हैं। तो सबसे पहले हम करेंगे ड्राई फ्रूट्स को रोस्ट। मैं इसे ड्राई रोस्ट करूँगी और सब बहुत ही कम घी में मैं इसे बनाने की कोशिश मैंने की है। तो इसे सिंपली आप एक नॉन स्टिक पैन में इसे ड्राई रोस्ट कर लीजिए। पैन आप अपने चॉइस के अकॉर्डिंग कुछ भी ले सकते हैं। हल्का सा ब्राउन हो जाएगा, मैं इसे निकाल करके कर लूँगी अलग। फिर इसी में दो बड़े चम्मच ये डेसिकेटेड कोकोनट है, नारियल का बुरादा, इसे भी हल्का सा ब्राउनिश कर लेंगे हम और इसी तरीके से ड्राई रोस्ट ही करेंगे हम। इसे भी हल्का सा ब्राउन कर लेंगे और जब ये देखिए ब्राउन हो जाएगा तो इसे भी निकाल करके हम अलग रख लेंगे। तो ये देखिए अब उसी पैन में मैं डालूँगी दो बड़े चम्मच घी के। आप अपने पसंद के हिसाब से ले लीजिए, आपको जितना घी लेना है। मैं इसे दो बड़े चम्मच ही मैंने लिए हैं, ये छोटे-छोटे चम्मच थे इसलिए मैंने चार चम्मच डाले हैं। तो ये घी है। अब इसमें डालेंगे एक कप सिंघाड़े का आटा। इसे वैसे बिल्कुल मैंने छान करके देख लिया है, साफ़ आटा है। अब इसे डालेंगे और इसे मीडियम लो फ्लेम पे हम बिल्कुल अच्छे से इसे हल्का ब्राउनिश होने तक भून लेंगे। इसे दबाते हुए भूनेंगे ताकि लम्स ना बने। देखिए इस तरीके से। और इसे इसे भूनने में तीन से चार मिनट ही लगेंगे और ये भुन जाएगा इस तरीके से। ये देखिए इसे ब्राउनिश ही भूने क्योंकि ये जितना अच्छा भुनता है आटा उतना ही अच्छी पंजीरी बन करके हमारी तैयार होती है। तो देखिए ये इस तरीके से भुन गया है। गैस का फ्लेम मैंने ऑफ कर दिया है। अब इसे हम बिल्कुल अच्छे से ठंडा हो जाने देंगे, उसके बाद ही हम इसमें बाकी की चीज़ों को ऐड करेंगे। गर्म आटे में चीज़ें नहीं ऐड की जाती। ये देखिए ये बिल्कुल हो गया है ठंडा। अब इसमें एक एक करके हम सारी चीज़ों को ऐड करेंगे। यहाँ पे मैं चार बड़े चम्मच चीनी के डाल रही हूँ। चीनी ऑप्शनल है, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड करें जितना आटा है और आप जितनी चीनी चाहते हैं। अब इसमें मैं डाल दूँगी ये हमारा जो बुरादा था नारियल का रोस्ट करके, और ये सारे ड्राई फ्रूट्स थे। थोड़े थोड़े से नारियल का बुरादा और ड्राई फ्रूट मैंने रख लिया है, जो मैं इसे बिल्कुल ऊपर से गार्निशिंग में इस्तेमाल करूँगी। चीज़ों को बिल्कुल अच्छे से करेंगे मिक्स। अब देखिए मिक्स होने के बाद आपको चाहिए एक ढक्कन। अब ढक्कन एक साइड में रख लीजिए। कटोरी का तला पोंछ करके एक छोटी सी स्टील की कटोरी में मैंने एक बहुत ही छोटा सा टुकड़ा ले लिया है कपूर का। तो ये देखिए ये एक कपूर का बहुत ही छोटा सा टुकड़ा है, इसे रखेंगे बीचों बीच। और अब मैं इसमें लगाऊंगी माचिस की तीली से, मैं इसमें आग लगा दूंगी। तो ये देखिए कपूर जलने लगेगा। उसके बाद मैं इसे ढक्कन से ढक दूंगी। तो उससे पूरे आपकी पंजीरी में कपूर का एक स्मोकी फ्लेवर आ जाएगा और आपका बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा आपकी पंजीरी में से। जैसे ही आप ढक्कन बंद करेंगे कपूर हो जाएगा, जलना बंद हो जाएगा इस तरीके से। ये देखिए, और अभी भी इसमें छोटा सा टुकड़ा बचा हुआ है, उसे किनारे कर देंगे। ये बिल्कुल आपकी पंजीरी रेडी है। अच्छे से मिक्स करिए, ड्राई फ्रूट और डेसिकेटेड कोकोनट से करिए गार्निश।